हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shabana. Shabana kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ palak paneer रोल पकौड़ा, जो कि बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होगा, जो ऊपर से क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेगा, जिसे खा के आपका मन एकदम खुश हो जाएगा। बनाना बहुत आसान है। इसे रमज़ान के इफ्तार के लिए भी आप बना सकती हैं। तो चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने पालक के पत्तों को पहले से धोकर सुखा ली हूँ और उसके डंठल को तोड़ देंगे और हम एक बाउल में एक कप बेसन लेंगे, एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया पाउडर, क्वार्टर चम्मच गुल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चावल का आटा, नमक स्वाद के अनुसार, क्वार्टर चम्मच हल्दी, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका थिक पेस्ट बनाएंगे। ध्यान रहे पानी इकट्ठा एक बार ना डालें, हम पानी एकदम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। यहाँ पे हमें दो बातों का ध्यान देना है, पत्ते एकदम सूखे होने चाहिए और दूसरा बेसन का पेस्ट एकदम थिक होना चाहिए, तभी paneer पे पालक के पत्ते अच्छे से चिपकेंगे। बेसन के पेस्ट को इसी तरह हाथों से मिलाते हुए हमें अच्छे से फेंटना है। पेस्ट हमारा इस तरह का थिक होना चाहिए। अब हम एक प्याली में क्वार्टर चम्मच garam masala powder, क्वार्टर चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर चम्मच आमचूर पाउडर, क्वार्टर चम्मच नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। अब हम इन मसालों को paneer के ऊपर चारों तरफ अच्छी तरह से लगा देंगे। मिक्स मसालों को paneer के ऊपर अच्छी तरह से लगाना है। मसाला paneer पर जब अच्छे से लगा रहेगा तभी खाने में paneer का टेस्ट चटपटा लगेगा। अब हम बनाए हुए बेसन के पेस्ट को पालक के पत्तों के ऊपर अच्छे से फैलाते हुए चारों तरफ लगाएंगे। paneer को पेस्ट लगे हुए पत्तों से चारों तरफ से कवर करेंगे। इसी तरह बाकी पालक के पत्तों को अच्छी तरह से लगा देंगे। इसी तरह से बाकी बचे हुए paneer पर हम लगा देंगे। मैंने यहाँ paneer के छोटे पीस पर भी इसी तरह से पेस्ट को लगाया है। एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें एक लीटर पानी डालकर इसके ऊपर नेट वाली प्लेट रखेंगे और उसके ऊपर ऑयल लगाएंगे और सारी palak paneer रोल को 10 मिनट high flame पर steaming करेंगे। 10 मिनट हो गए हैं, सारे रोल को मैं पलट दे रही हूँ और फिर से इसे 5 मिनट के लिए हम steaming करेंगे।
पालक पनीर रोल बन के तैयार है। अब हम इसके पीसेस बना लेंगे। ये खाने के लिए एकदम तैयार है। अगर आप ऑयल खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे चाट मसाला डालकर गर्मा गर्म परोसें, लेकिन मैं यहाँ पालक पनीर रोल को सेलो फ्राई कर रही हूँ। हम एक पैन को हीट करेंगे, थोड़ा ऑयल डालेंगे और बनाए हुए सारे पनीर पीसेस को इसमें डालकर लो फ्लेम पे क्रंची होने तक फ्राई करेंगे। इसे पलट देंगे। पनीर रोल पकौड़ा तैयार है। मैं इसे एक तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ। आप इसे चटनी से सर्व करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।